ओम शांति। आज 29 जनवरी 2024 है। आज का Slogan बता रहा है सच्चे योगी की निशानी। सच्चे योगी किस रूप से हम देख सकते हैं, उनकी निशानियां क्या हैं, उनके पर्सनालिटी क्या होती है, आइए आज के Slogan द्वारा जानते हैं। शीतल काया वाले योगी स्वयं शीतल बन दूसरों को शीतल दृष्टि से निहाल करते हैं। कहा जाता है सच्चे योगी की काया शीतल होती है और इसीलिए उनकी आयु कल्पतरु होते हैं, यानी वे दीर्घायु होते हैं, क्योंकि सच्चे योगी का योग एक सत्य के संग होता है, अर्थात एक परमात्मा के साथ उनकी बुद्धि की तार जुड़ी हुई होती है। इसी कारण से उन्हें सत्यता की शक्ति निरंतर परमात्मा से प्राप्त होती रहती है। सत्यता की शक्ति अर्थात पवित्रता और दिव्यता, और यही पवित्रता और दिव्यता उनके मन और बुद्धि और संस्कार के साथ-साथ इस स्थूल काया पर भी उसका प्रभाव पड़ता है। इसलिए एक एक कर्मेंद्रिया शांत और शीतल हो जाते हैं। शांत और शीतल होना अर्थात कोई भी विकारी प्रवृत्ति, कोई भी विकार के वाइब्रेशन उनकी काया पर नहीं दिखाई पड़ते, ना ही वाइब्रेशंस आते हैं। इसलिए इसको कहा जाता है शीतल योगी की काया भी शीतल होते हैं, पवित्र होते हैं। कोई भी काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार रूपी विकार की गरमाइश उनके नैन, चैन, चाल चलन, हाव भाव, उनके शरीर से, उनके एक एक कर्मेंद्रियों से नहीं दिखाई पड़ते। इसीलिए उनकी दृष्टि भी शीतल होती है, क्योंकि दृष्टि बनती है वृत्ति से। जैसी वृत्ति वैसी दृष्टि और वैसी कृति। और दृष्टि यदि पवित्र है, शुद्ध है, कोई भी विकार उसमें समाई हुई नहीं है, तो उनकी दृष्टि से लाखों आत्माओं को लाभान्वित हो जाता है। उनकी दृष्टि से पवित्रता, शुद्धता, सत्यता की शक्ति आत्माओं को मिलती है। इसलिए जो भी आत्माएं उनसे दृष्टि प्राप्त करते, वे नज़र से निहाल हो जाते हैं, वे भी प्रभु प्राप्ति उनकी दृष्टि द्वारा हो जाती है। इसको कहा जाता है नज़र से निहाल होना। तो ऐसे सच्चे योगी, कंचन काया वाले, कल्पत्रु वाले हमें बनना है, तभी हम दूसरों को भी नज़र से निहाल कर सकते हैं। ओम शांति।